तो आलू का पराठा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने डेढ़ किलो के लगभग आटा लिया है। तो अब इसमें दो चम्मच के लगभग नमक डालेंगे। तो अब नमक डाल देना है हम लोगों को। और अब इसमें हम लोग तीन चम्मच के लगभग, बड़ी तीन चम्मच के लगभग घी डालेंगे। और इसको सभी को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और अब हम लोगों को अब आटा लगा के तैयार कर लेना है। थोड़ा थोड़ा पानी भी डालना है इसमें। और जब तक हम लोगों का आटा लगता है, हम लोग अपना मसाला भी बनाकर तैयार कर लेते हैं आलू के पराठे का। तो मैंने कढ़ाई लिया, कढ़ाई में ऑयल डाल रखा है, आप देख सकते हैं। और ये मैंने बॉयल्ड आलू लिए हैं सबसे पहले। और ये मैंने कच्चे प्याज लिए हैं, ये हरी मिर्च लिए और ये अदरक लहसुन का पेस्ट लिया और ये मैंने धनिया लिया है। तो आप देख सकते हैं इतने मैंने मसाले लिए हैं। तो ऑयल भी अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है, आप देख सकते हैं। तब इसमें हम लोग जीरा डाल देंगे। तो जीरा अच्छी तरीके से तड़क चुका है, तब इसमें हरी मिर्च डाल देनी है हम लोगों को, जो हम लोगों ने ली थी वो। और अब इसमें हींग डाल देनी है। और सभी को अच्छी तरीके से एक बार मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद अब इसमें हम लोग कच्चे प्याज डाल देंगे जो हम लोगों ने लिए थे वो। आप जो नॉर्मल प्याज होते हैं वो भी ले सकते हैं इसके बदले, बट इससे टेस्ट और भी बढ़ कर आता है आलू के पराठे का। तो अब इसको अच्छी तरीके से एक बार मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। तो अभी तक जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो इसको एक मिनट के लिए हम लोगों को पका लेना है और एक मिनट पकने के बाद इसमें हम लोग अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। और इसको मैंने हाथों से अच्छी तरीके से पीस रखा था, तो इसको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप अदरक का भी यूज़ कर सकते हैं, अदरक का पेस्ट का भी। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने इसको मिक्स कर लिया। तो अब इसमें हम लोग धनिया डालेंगे, सूखा जो धनिया होता है वो। तो अब इसको डाल देना है। दो चम्मच के लगभग मैंने सूखा धनिया लिया था। और अब इसमें कलौंजी डाल देंगे हम लोग एक चम्मच के लगभग। और अब हम लोगों को फिर से जीरा डाल देना है इसमें। तो इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे सभी चीज़ों को। तो आप देख सकते हैं इसको मैंने सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया। तो अब इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। और आप देख सकते हैं पक भी चुका है। एक से डेढ़ मिनट के बाद ही हम लोगों को स्पाइसेस ऐड करना है। तो सबसे पहले मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया, ये मैंने नमक डाल रखा है। और लाल मिर्च पाउडर मैंने दो चम्मच लिया था। तो अब इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर भी और ऐड कर देना है। और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। तो सभी चीज़ों को एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें हम लोग एक चम्मच के लगभग अमचूर पाउडर डालेंगे और अब इसमें गरम मसाला डालना है आधी चम्मच के लगभग। और अब इसमें हम लोग चाट मसाला डालेंगे। तो सभी चीज़ों को एक बार और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और आप देख सकते हैं जो मैंने आलू लिए थे बॉईल किए हुए, उसको मैंने इस तरीके से मैश भी कर लिया है मैशर की Help से। तो थोड़े से आलू को हम लोग सबसे पहले तो मसाले में अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और इस टाइम पूरे आलू नहीं डालना है, थोड़े से ही आलू डालना है पहले मसाले में, ताकि जो मसाला है वो अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए आलू में।
तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने डाल दिया। तो अब इसमें धनिया डाल देंगे और मैंने इस टाइम पूरा धनिया इसमें डाल दिया है। तो धनिए को और जो आलू का मसाला है उसको थोड़ा सा पका लेना है दो मिनट के लिए और उसके बाद ही हम लोगों को जो पूरे आलू थे बॉयल्ड हुए उनको डालेंगे। तो आप देख सकते हैं धनिया भी अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। तो इसको दो मिनट तक पका लेंगे और ये दो मिनट पकने के बाद हम लोग इसमें बॉईल किए हुए आलू डाल देंगे जो बाकी बचे थे वो, और सभी को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। तो आप देख सकते हैं कितने आसानी से मिक्स हो जा रहा है। तो पूरे को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने इसको मिक्स भी कर लिया और हमारा मसाला बन के तैयार हो चुका है। और आप देख सकते हैं मैंने जो आटा लिया था वो भी लग के तैयार हो चुका है। तो इस तरीके से सॉफ्ट आटा मैंने लगा कर तैयार किया है। तो अब थोड़ा सा हम लोग आटा लेंगे और इस तरीके से हम लोगों को गोल कर लेना है, बिल्कुल लड्डू की शेप में गोल करना है इसको। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको गोल कर लिया इस तरीके से। तो अब थोड़ा सा हम लोग सूखा आटा लगाएंगे और इसको इस तरीके से आप देख सकते हैं हथेली की Help से कर लेना है ताकि आराम से बेल जाए। और अब इसको बेल लेंगे हम लोग अच्छी तरीके से। तो आप देख सकते हैं इतना हम लोगों को इस टाइम बेल लेना है और अब इसमें हम लोग मसाला ऐड करेंगे। तो आप जितना मसाला चाहते हो उतना ऐड कर सकते हो। तो अब इसमें मसाला ऐड करना है हम लोगों को और मसाला ऐड करने के बाद इसको इस तरीके से आप देख सकते हैं पैक करना है और इस तरीके से मैंने पैक कर लिया, आप देख सकते हैं। तो फिर से इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और हथेली की Help से फिर से हम लोगों को उसी तरीके से करना है ताकि जब हम लोग इसको बेले तब बिल्कुल भी मसाला नहीं निकले। तो बहुत ही अच्छी ट्रिक है। तो इस तरीके से एक बार आप ज़रूर आजमाइए aloo ka paratha जब भी आप बनाते हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं इसको बिल्कुल हल्के हाथों से बेल लेना है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने इसको बेल लिया है। तो ये मैंने पैन लिया है, तो पैन को भी हम लोग गर्म कर लिया मैंने। तो अब इसमें एक चम्मच के लगभग घी डालेंगे। तो घी को अच्छी तरीके से आप देख सकते हैं इस तरीके से फैलाने के बाद हम लोगों को पराठा डाल देना है ऊपर और अब इसको पका लेंगे दो मिनट के लिए। तो आप देख सकते हैं पक्के तैयार हो चुका है और कितना अच्छा कलर आया इसका। तो अब इसको फिर से हम लोग पलटेंगे और ऊपर से भी घी लगा लेंगे। अगर आपको घी में फ्राई करना है तो आप घी में भी तल सकते हैं, नहीं तो ऑयल में भी आप बना सकते हैं, बट घी ज़्यादा फ़ायदा होता है बॉडी के लिए। तो इस तरीके से मैंने आप देख सकते हैं घी लगा दिया है ऊपर से। तब इनको सेक लेना है हम लोगों को पराठों को पूरों को। तब इसको पलटना है। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसका कलर आया। तो ऊपर से भी थोड़ा सा हम लोग घी लगा देंगे। और अगर आपको घी या ऑयल बंद है तो आप वैसे भी पराठे बनाकर खा सकते हैं।
तो आप देख सकते हैं फूल भी चुकी है इस तरीके से थोड़े थोड़े बहुत ही ईजी तरीके से बन जाते हैं। इसका कलर आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको घर में बहुत ही पसंद आएंगे। आप बनाएंगे तो इस तरीके से, और सभी लोगों को बहुत ही अच्छे लगेंगे इस तरीके से आप बनाएंगे तो पराठे। तो इस तरीके से मैंने आप देख सकते हैं पराठा बनाकर तैयार कर लिया और सभी साइड से इसी तरीके से सिक चुका है। चार से पाँच मिनट इसको लगी है सीखने में और मीडियम फ्लेम था गैस का। तो इस तरीके से सभी बन के तैयार हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। Thank you.